राधे राधे। मैं Acharya himanshu upmanyu आप सभी दर्शकों के सामने आज उपस्थित हूं sanatanfiles के एक विशेष कार्यक्रम को लेकर। विशेष मैं इसे क्यों कह रहा हूं? क्योंकि हमारे भारतवर्ष में मकर संक्रांति का पर्व बड़े उत्साह से मनाया जाता है। पहले तो आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं मकर संक्रांति की। आज मैं आपको बताऊंगा कब है मकर संक्रांति का व्रत और क्या दान करें, क्या उपाय करें जिससे आपका जीवन बेहतर हो। पर उसके साथ मैं आपको कुछ कारण भी बताऊंगा सनातन धर्म में मकर संक्रांति का इतना महत्व क्यों है। पहली चीज जो सबको साधारण भाषा में पता है कि भगवान सूर्य नारायण धनु राशि को छोड़कर मकर राशि में आ जाते हैं इस दिन, तो मकर संक्रांति होती है। और दूसरा उत्तरायण और दक्षिणायन, मकर संक्रांति से जो है उत्तरायण शुरू हो जाता है, ये सभी को पता है। इस दिन जो है खिचड़ी बनती है, कहीं जो है दही चूरा खाया जाता है। ठीक है, ये तो नॉर्मल सी बात हो गई। पर आपको क्या पता है कि हमारे सनातन धर्म में इसका विशेष महत्व क्यों है? इसके विशेष महत्व का कारण यह है कि इस दिन भगवान सूर्य नारायण जब धनु राशि को छोड़कर मकर राशि में आते हैं तो सबसे पहला परिवर्तन यह होता है कि जो शीत लहर, जो ठंडी की स्थिति थी, वो कम होने लगती है और भगवान सूर्य नारायण का प्रभाव बढ़ने लगता है, जिसके कारण से ये अधिक मात्रा रखती है। जब ठंड इत्यादि की स्थितियां बढ़ जाएं तो भाई मान लीजिए सर्दियां निश्चित तौर पर आदमी जो है बचना चाहता है ठंड से और जो है उससे जुड़े हुई बीमारियों से, तो इस वजह से एक इसका पहलू हो जाता है ये खास। और दूसरा, दूसरा पहलू ये होता है कि हम भारतवर्षीय सनातन धर्मी जो लोग हैं कर्म प्रधान लोग हैं। हमारा सनातन धर्म कर्म प्रधान है। अगर आप कर्म कर रहे हैं तो निश्चित तौर पर उस कर्म का फल आपके जीवन को बदल सकता है, चाहे वो आपके भाग्य में ही क्यों ना लिखा हो कुछ और। और अगर आपके भाग्य में कुछ खराब लिखा है तो उसे अच्छा कर सकता है, अगर आपका कर्म अच्छा है तो। और अगर आपके कर्म खराब हैं तो आपके भाग्य को भी खराब कर सकते हैं। कहा जाता है ना, कर्म प्रधान विश्व रचि राखा, कर्म ही प्रधान है, इसी ने विश्व को रच रखा है। तो उत्तरायण जब सूर्य होते हैं तो दिन बड़े होने लगते हैं।
और जब दिन बड़े होने लगते हैं तो हमें कर्म करने का अवसर मिलता है। इसीलिए इस त्योहार को बड़े उत्साह के साथ हमारे सनातन धर्म में मनाया जाता है, ताकि हमें अधिक समय मिलेगा और हम अधिक अच्छे से कर्म कर पाएंगे। अब जो है दिन बड़े होने लगते हैं और धीरे-धीरे रातें कम होने लगती हैं। वरना जब आप देख, देखते हैं मकर संक्रांति से पहले दक्षिणायन सूर्य में रातें भारतवर्ष में हमारे यहां पर छोटी होती हैं, बड़ी होती हैं रातें, और दिन छोटे होते हैं, क्योंकि हम कर्म प्रधान हैं, इसीलिए हमें दिन बड़ा हो ऐसी आवश्यकता होती है। अब खास क्या है? तो खास यह कि भगवान सूर्य नारायण मकर राशि में प्रवेश करेंगे, जो कि उनके पुत्र शनिदेव की राशि है। अब ज्योतिषी आकलन समझ लीजिए, जब भगवान शनिदेव भगवान सूर्य नारायण की राशि में प्रवेश करेंगे तो उनकी राशि में जरूर प्रवेश करते हैं, लेकिन पीड़ित नहीं होते हैं शनिदेव और सूर्य नारायण दोनों ही। अन्यथा भगवान सूर्य और शनिदेव के संबंध बहुत कटु हैं, ये बात जग जाहिर है। फिर भी दोनों पीड़ित नहीं होते हैं, पर एक साथ होने पर पितृदोष जरूर मनाते हैं। इस बार मकर संक्रांति में ऐसा नहीं है, क्योंकि भगवान जो शनिदेव हैं वो कुंभ राशि में है, अगले घर में बैठे हुए हैं। तो ये जो वर्ष है इसी वजह से खास हो जाता है, क्योंकि मकर में सूर्य, कुंभ में शनि और मीन में राहु और मेष में बृहस्पति होंगे। ये जो चार राशियां होंगी, चारों राशियों में बड़े ग्रह होंगे। तो इस कारण से ये खास हो जाता है, क्योंकि दोनों कोनों पर, इधर मकर उधर मेष, दोनों कोनों पर भगवान सूर्य और बृहस्पति होंगे, बीच में शनि और राहु होंगे। तो ये एक माह निश्चित तौर पर धार्मिक कृत्यों के लिए सबसे बेहतर होगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, 12 जनवरी को भगवान राम की प्रतिष्ठा होने वाली है। सोचिए कितना बड़ा धार्मिक अनुष्ठान हो रहा है। इसी कारण से हो रहा है, क्योंकि इस बार जो है धर्म की विजय पताका जो है वो आगे बढ़नी चाहिए। अब ये हो गया एक तो ग्रह, ग्रहों का आकलन। अब समझते हैं कि हमारे यहाँ जो इस समय तिल के लड्डू बांटे जाते हैं, गुड़, गुड़ और तिल के। गुड़ भगवान सूर्य को रिप्रेजेंट करता है और काले तिल भगवान शनिदेव को। काले और तिल और गुड़ के लड्डू क्यों बांटे जाते हैं? क्योंकि सर्दियों का समय होता है। देखिए बहुत साफ बात है, अगर आपसे कह दिया जाए कि जाइए तिल और गुड़ के लड्डू बांट आइए तो नहीं बांट कर आएंगे। अगर अभी आपसे कह दिया जाए ये एक त्योहार और परंपरा का हिस्सा है, तो आप जाएंगे और चार गरीबों में और चार जो है जरूरतमंदों में जरूर बांट कर आएंगे। हमारे ऋषि इस बात को जानते समझते थे, इसीलिए उन्होंने हर एक चीज को जोड़ा। गुड़ भी गर्म होता है और तिली भी, काले तिल जो होते हैं वो भी गर्म होते हैं। तो निश्चित तौर पर आप एक चीज और नोटिस करेंगे, उसमें घी डाल के बनाया जाता है। सर्दियों में त्वचा रूखी हो जाती है। किस तरीके से किस त्योहार को मौसम के आधार पर कैसे व्यवस्थित किया जा सकता है, ये सनातन धर्म ही इकलौता बृहद धर्म है जो इन सब चीजों को समझाता है। और इस दिन एक और चीज होती है, जिन लोगों को संतान ना हो उन्हें भगवान सूर्य नारायण की तांबे की प्रतिमा बना करके उसे घी से स्नान कराना चाहिए और वो घी जरूरतमंदों में वितरित कर देना चाहिए। क्यों? क्योंकि भाई सभी के साथ में जो है हवा लगने से दूसरी तकलीफें हो सकती हैं। सनातन धर्म बहुत बृहद है, मैं आपको कितना समझाऊं, आप कितना समझेंगे मैं कह नहीं सकता हूं, पर आपको चाहिए कि हमारी किसी भी जो क्रियाकलाप हैं, जो भी कृत्य हैं, उसको रूढ़वादी कतई न माने। उसके पीछे का एक कारण होगा, जैसे सर्दियों का कारण है इस समय तिल और गुड़ के लड्डू बांटना और घी जो है उनमें मिश्रित करके घी को बांटना, या फिर गरीबों में इन्हें बांट देना, जिससे हम ही नहीं दूसरे भी उससे जो है लाभ पा सकें। और शिव रहस्य में मकर संक्रांति के दिन ऊनी वस्त्र, भारी वस्त्र या गर्म वस्त्र बांटने के लिए लिखा भी गया है। कौन लिखता है? कहीं लिखा हुआ है किसी और धर्म में? तो इसीलिए कहता हूं ये रूढ़वादी नहीं है, ये समय के साथ चलने वाली एक व्यवस्था है। अगर आप इसे समझ सकते हैं तो समझें। अगर आपका कोई ग्रह खराब है, चाहे वो शनिदेव हो, चाहे वो सूर्य नारायण हो या कोई भी ग्रह हो, जाइए, गरीब अगर आवश्यकता है तो उसको काले तिल के लड्डू जो गुड़ मिश्रित हो वो बांटिए, जिससे उसकी भी ठंडी दूर हो, उसके शरीर में भी गर्मी आए, और थोड़ा सा घी जरूर दीजिए, जिससे आपका भी कल्याण हो, आपके ग्रह अच्छे हो और उसका जीवन अच्छा हो। निश्चित तौर पर आप सभी से पुनः मुलाकात होगी किसी और कार्यक्रम में। तब तक के लिए आप सभी को राधे राधे, जय श्री कृष्णा।